आपने गीता का ये श्लोक सुना होगा। तुम्हें माता च पिता तुमेव तुमेव बंधु च सखा तमेव। तमेव विद्या द्रविड़म तमेव तुमेव सर्वम मम देव देव। योगेश्वर श्री कृष्ण गीता का उपदेश दे रहे हैं और अर्जुन को जब उनके स्वरूप का बोध होता है कि ब्रह्म के स्वरूप की पहचान कराने वाला ये कोई व्यक्ति मेरा सखा नहीं है, कुछ और है तो उस ब्राह्मी स्वरूप की स्तुति करते हुए कहते हैं कि त्वमेव माता च पिता तमेव। आप ही माता हो, आप ही पिता हो, आप ही भाई बंधु हो, आप ही सखा हो। हमारी भारतीय संस्कृत मानती तो है कि परमात्मा एक है, लेकिन परमात्मा के स्वरूप के बारे में वास्तविकता से नहीं जान पाती, क्योंकि धर्म ग्रंथों में जो निहित सत्य होता है उसको आम जनता तक बता पाना इतना सरल कार्य नहीं होता। आप देखते हैं गृहस्थी की चार की चार दीवारी इतनी तगड़ी होती है, किसके पास इतना समय होता है कि प्रतिदिन ग्रंथों का अध्ययन करें। और आज के व्यस्तमय जीवन में सबसे पूछा जाए, यहाँ जितने भाई बहन बैठे हैं, परमात्मा कितने हैं, सब कह तो देंगे एक। जैसे सामान्य तौर से मैं पूछूं कि भारत के राष्ट्रपति कितने हैं, तो आप क्या बताएंगे? राष्ट्रपति कभी दो नहीं हो सकते, प्रधानमंत्री कभी दो नहीं हो सकते। राष्ट्रपति के साथ उपराष्ट्रपति हो सकता है, प्रधानमंत्री के साथ उप प्रधानमंत्री हो सकता है। यहाँ तक कि एक बैंक में दो मैनेजर भी एक बराबर पद वाले नहीं हो सकते। एक मैनेजर होगा तो उसका सहायक मैनेजर होगा, लेकिन एक ही अधिकार रखने वाला दो व्यक्ति नहीं हो सकता। किंतु आज क्या स्थिति है आप देखते हैं। वाणी कहती है पारब्रह्म तो पूरन एक है, ये तो अनेक परमेश्वर कहावे, अनेक पंथ सब जुदे जुदे और सब कोई शास्त्र बुलावे। हर कोई अपने ग्रंथों की साक्षी देता है, लेकिन कोई ये नहीं जानता कि जब सारे ग्रंथ कहते हैं परमात्मा एक है, एकम एव अद्वितीयम, उपनिषदों ने कहा, वेद ने क्या कहा? न त्वामान अन्यो न पार्थिवो न जातो न जनिष्यते। हे परमात्मा, तेरे समान न कोई हुआ है, न है, न कभी होने वाला है। आज हिंदू समाज इतना भटक चुका है। भटकाव क्यों होता है? जब ज्ञान का प्रकाश नहीं होता है तो मानव समाज में भटकाव पैदा होता है। ज्ञान क्या करता है? सत्य को दर्शाता है। इसलिए समाज का कल्याण होगा सबसे पहले सत्य ज्ञान के प्रकाश से। हमारे हृदय में जब तक ज्ञान का प्रकाश नहीं होगा, हम नहीं जान सकते कि परमात्मा कौन है, कहाँ है, कैसा है, हम कौन है, आए कहाँ से हैं। शरीर और संसार को छोड़ने के पश्चात हमें जाना कहाँ है। एक व्यक्ति अपनी आँखों पर पट्टी बाँध ले और एक टुकड़े पत्थर के टुकड़े ले ले। किसी फल से लदे हुए वृक्ष पर आँखें बंद करके पत्थर के टुकड़े मारते जाए। हो सकता है कभी कभी अनजाने में पत्थर टकरा जाएगा फल से तो फल गिर पड़ेगा, अन्यथा क्या होगा? यह भी संभव है सवेरे से शाम तक पत्थर के टुकड़े मारता रहे तो एक भी फल नहीं गिर सकता है। वैसे ही है, आप बहुत अच्छे विचार के हैं, बहुत अधिक सेवा भावना है आपके अंदर, भक्ति भावना भी है, लेकिन यदि आँखों पर पट्टी बांधकर आपने गलत दिशा में भक्ति का कार्य किया, आप पूजा पाठ भी करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन जब तक परमात्मा को नहीं जानेंगे कि परमात्मा है कौन, परमात्मा कहाँ है, परमात्मा कैसा है, किस तरह से हम भक्ति करें, तो आपका सारा प्रयास निरर्थक हो जाता है। जैसे अभी मैंने आपको कहा, योगेश्वर श्री कृष्ण रथ पर बैठे हैं, अर्जुन भी रथ पर बैठे हैं और अर्जुन प्रसन्न प्रति महिमा में गायन कर रहे हैं, त्वमेव माता च पिता त्वमेव। अब प्रश्न यह है, संसार में हम देखते हैं कि माता का व्यवहार अलग होता है, पिता का व्यवहार अलग होता है। एक व्यक्ति में कुछ गुण हो सकते हैं, जैसे कोई व्यक्ति ऐसा हो जिसमें पिता का भी गुण हो पालन करने का, माता की तरह कोमलता भाव वाला हो, तो उससे हंसा बोला भी जा सके तो कहते हैं कि आप तो हम, आपको तो हम सखा भी मान लेते हैं, भाई बंध भी मान लेते हैं, माता की तरह प्रेम करने वाला भी मान लेते हैं, पिता भी मान लेते हैं, गुरु भी मान लेते हैं। ये भावों की अभिव्यक्ति है। इसी तरह से जब संसार के भक्तों ने परमात्मा को अपनी समीपता में पाना चाहा तो मन से कल्पना कर ली कि हम किसको सखा भाव से माने, पिता भाव से माने, दास बन करके रहें, हम उनको स्वामी बन जाए मान लें और हम दास बन जाए। इसको कहते हैं सगुण भक्ति। परमात्मा में क्या है? अनंत ज्ञान है, अनंत प्रेम है, अनंत सुंदरता है। इसको हम कैसे समझे कि परमात्मा में अनंत ज्ञान, अनंत प्रेम, अनंत सुंदरता है, वात्सल्य प्रेम है? तो इन गुणों का प्रकटीकरण महापुरुषों के ऊपर कर दिया गया। जैसे भगवान राम को देखिए, तुलसीदास जी के लिए भगवान राम सर्वोपरि है।
वे अन्य की बात नहीं सुन सकते। यह अवश्य है, भगवान राम से शंकर जी की प्रार्थना करा देते हैं, शंकर जी से राम की स्तुति करा देते हैं, क्योंकि उस समय शैवों और वैष्णवों में झगड़ा था। शैव और वैष्णव एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए थे। उन शैवों से पूछिए कि भाई क्यों लड़ते हो, तुम्हारा परमात्मा कौन है? तो कहे कि हम शंकर जी। परमात्मा कितने हैं? तो एक। वैष्णव से पूछिए कि परमात्मा कितने हैं, वो भी कहेंगे कि एक, लेकिन लड़ाई वो भी करेंगे। सब में लड़ाइयां क्यों होती हैं? अज्ञानता के कारण। आप देखिए, तुलसीदास जी रामचरितमानस के अंदर कहते हैं कि नेत नेत जय वेद निरूपा। वेद जिस परमात्मा को न इति न इति ऐसा करके वर्णन करते हैं। नेत का अर्थ क्या होता है? इति का अर्थ होता है ऐसा, न इति अर्थात इस प्रकृति मंडल में ऐसा कोई भी पदार्थ नहीं है जिससे परमात्मा के उपमा दी जा सके। जैसे कहा जाए कि, कि क्या परमात्मा सूर्य के समान प्रकाशमान है? वेद कहते हैं कि सूर्य तो अग्नि तत्व है, जड़ है। करोड़ों सूर्यों का प्रकाश परम धाम के एक कण के समक्ष कुछ नहीं है, इसलिए सूर्य से भी उपमा देना गलत है। यदि कहा जाए कि क्या परमात्मा चंद्रमा के समान अच्छा दिखता है, वेद कहते हैं कि अनंत चंद्रमा भी परमात्मा की सुंदरता का मुकाबला नहीं कर सकते। क्या परमात्मा का स्वरूप फूल के समान कोमल है? वेद कहते हैं कि नहीं, अनंत फूलों की सुंदरता और कोमलता भी परमात्मा के सामने कुछ नहीं है। इसलिए कह दिया कि इस प्रकृति में उपमा का कोई पदार्थ नहीं है, अनुपम है, अनुपम है, अलग है या गोचर है, मन वाणी से परे है। हमारा मन जहां तक जा सकता है, हमारी बुद्धि जहां तक जा सकती है, परमात्मा उससे भी परे है। आपने देखा होगा कुंभ के मेले में जब सारे देश के महात्मा लोग इकट्ठे होते हैं, देश में कितने महात्मा हैं? बहत्तर लाख से भी ज्यादा। स्नान पहले कौन करेगा, इसके लिए झगड़ा मच जाता है। पहले स्नान कर लीजिए, बाद में स्नान कर लीजिए, क्या अंतर पड़ता है? लेकिन नहीं, डुबकी हम पहले लगाएंगे तो हमारा अखाड़ा बड़ा माना जाएगा। इसलिए एक दूसरे के खून के प्यासे हो जाते हैं। एक बार हरिद्वार में कुंभ मेला लगा था, पुलिस ने हस्तक्षेप किया तो नागा बाबाओं ने कई पुलिस वालों को मारकर गंगा में फेंक दिया। फिर पुलिस ने भी गोलियां चलाई, कितने महात्मा मारे गए गंगा में बह। जरा सी बात के लिए, पानी में डुबकी लगाने के लिए हिंदू समाज लड़ पड़ता है। सांख्य दर्शन क्या कहता है? ऋते जानाति न मुक्ति। यदि परमात्मा का वास्तविक ज्ञान नहीं हुआ तो मुक्ति नहीं हो सकती। गंगा जल में डुबकी लगाने मात्र से मुक्ति नहीं हो सकती। यदि आपने अखंड ज्ञान की गंगा में डुबकी नहीं लगाई, ज्ञान के जल से अपने को पवित्र नहीं किया, परमात्मा के प्रेम की भक्ति में अपने को स्वयं समर्पित नहीं किया, तो कभी भी आप मुक्ति की आशा नहीं कर सकते।
गीता जिस सत्य को दर्शाती है, आज का हिंदू समाज उसको स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है। अभी मैं रामचरित मानस की बात कर रहा था। नेति नेति जही वेद निरूपा, निजानंद निरुपाधि अनुपा। वो निजानंद है, आनंद का सागर है। निरुपाधि सभी उपाधियों से परे है। किसी भी उपाधि से परमात्मा की तुलना नहीं की जा सकती, वर्णन नहीं किया जा सकता। अनुपा, अनुपम है वो, कोई उपमा उसकी दे ही नहीं जा सकती है। शंभ विरंच विष्णु भगवाना उपजय जास अंस्ते नाना। देखिए मैं कठोर बात कह रहा हूं। शंभु विरंच विष्णु भगवाना उपजय जास अंशते नाना, जिसके अंश मात्र से, अंश के अंश मात्र से, नाना का अर्थ क्या होता है? अनेकों। जिसके अंश मात्र से असंख्य ब्रह्मा विष्णु शिव उत्पन्न होते हैं। ये तो कौन लिखा है? मैंने नहीं लिखा है, ये तो तुलसीदास जी लिखे हैं। लिख, लिखते समय उनसे भी भूल हो जाती है। वे किसके भक्त हैं? भगवान राम के। भगवान राम किसके अवतार हैं? विष्णु भगवान के। विष्णु भगवान के अवतार हैं, क्योंकि वे लिखते हैं जागदिन ते हरि गर्भ ही आए। हरि का अर्थ कौन होता है? विष्णु भगवान। जब विष्णु भगवान गर्भ में आते हैं तो राम किसके अवतार हो गए? विष्णु के। पहले उन्होंने क्या लिख दिया? शंभु विरंच विष्णु भगवाना उपजय जास अंशते नाना। उनके अंश मात्र से अनेकों ब्रह्मा विष्णु से उत्पन्न होते हैं। आगे के वर्णन में एक और घटना आती है, जब स्वयंभू मनु तप करने लगते हैं और तप करते करते जब उनको दर्शन होता है, आकाश ब्रह्मा विष्णु शिव तीनों आते हैं, उनका तप चलता रहता है, वो अपनी आंखें नहीं खोलते हैं। पुनः उनको आकाशवाणी होती है कि जो तुम्हारी इच्छा है वो पूर्ण होगी, भगवान प्रकट होने वाले हैं। बस इतनी कहानी है। आप सोचिए, ब्रह्मा जी भी आते हैं, विष्णु जी भी आते हैं, शंकर जी भी आते हैं, इसके परे भी तो कोई और है। जब तीनों के आने पर वो आंखें नहीं खोलते हैं तो कोई और है जिसकी वो प्रतीक्षा कर रहे हैं। ऐसे रामचरितमानस में अपने तरीके से कई विसंगतियां हैं, तारतम्य ज्ञान के प्रकाश के बिना इसको नहीं समझा जा सकता। मैं तो केवल संकेतों में कह रहा हूं। शंकर जी की आराधना करते हुए भगवान राम को रामेश्वरम में दिखाया जाता है और रामायण के एक प्रसंग में भगवान शिव के द्वारा राम की स्तुति करते हुए कहा जाता है। राम के द्वारा कहा जाता है कि शिव द्रोही महेश सपने ही नहीं भाए। यह पढ़कर कोई भी वैष्णव शंकर जी के खिलाफ बोलना, बोलने का साहस नहीं कर सकता। और जब देखते हैं कि शंकर जी राम की प्रार्थना कर रहे हैं तो दोनों ने डर के मारे मित्रता कर ली कि हम तुम्हारे इष्ट के बारे में कुछ नहीं कहेंगे, तुम हमारे इष्ट के बारे में कुछ न कहो। हम शालिग्राम की पूजा करेंगे, तुम शिवलिंग की पूजा करो, मेल मिलाप हो जाए, क्योंकि यदि हम दोनों लड़ेंगे तो धर्म ग्रंथों के खिलाफ जाएँगे। ये तो तुलसीदास जी ने अच्छी बात की कि दोनों को एक कर दिया, सबको मिलकर रहना चाहिए। लेकिन मनुष्य के अंदर जिज्ञासा होनी चाहिए कि परमात्मा कौन है। परमात्मा वह है जिसके बारे में गीता कहती है, उपनिषद कहते हैं, दर्शन शास्त्र कहते हैं, वेद कहते हैं। गीता घर घर पढ़ी जाती है प्राय। वैसे तो आजकल का समाज इतना भटक चुका है कि करोड़ों के मंदिर तो बन जाएँगे, दिख जाएँगे, लेकिन वहाँ जाइए तो कोई ग्रंथ नहीं मिलेगा। सोमनाथ के मंदिर में जाइए, मैं कई बार गया हूँ देखने के लिए, तो न जाने कितने करोड़ों का मंदिर है, हो सकता है अरब में उसका बजट होगा, लेकिन कोई आज तक एक छोटा सा पुस्तकालय नहीं है कि वहाँ कुछ ग्रंथ रखें। एक छोटा मोटा स्टॉल कुछ साल पहले, शायद पिछले साल मैंने देखा था, उसके पहले जब गया था आज से आठ साल पहले, तो छोटा स्टॉल भी नहीं था। अरबों का मंदिर और वहाँ दस हजार का साहित्य भी किसी पुस्तकालय में न मिले तो इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या होगा। मैं आपको गीता के कुछ उदाहरण बताता हूँ। आपने तो तारतम्य वाणी की चौपाई में सुना कि पारब्रह्म तो पूरन एक हैं, ये तो अनेक परमेश्वर कहाँ में। सच्चिदानंद परमात्मा कितने हैं? केवल एक। एक था, एक है और एक रहेगा, फिर लड़ाई क्यों? कोई कहता है कि हमारे शंकर जी बड़े हैं, कोई कहता है कि हमारे विष्णु भगवान बड़े हैं, कोई कहता है हमारी देवी माता बड़ी है। ये लड़ाइयाँ इसलिए होती हैं क्योंकि किसी को समझ नहीं आता। देखिए, शिव का अर्थ क्या होता है? कल्याण करने वाला। एक ही परमात्मा जो सारे जगत का कर्ता धरता है, वही सबका कल्याण करने वाला है, इसलिए उसको क्या कहते हैं? शिव। विष्णु का अर्थ क्या होता है? जो सर्वत्र व्यापक है उसको विष्णु कहते हैं। परमात्मा की सत्ता व्यापक है इसलिए उसको कहते हैं विष्णु।
उसी को अलग अलग नामों से कहा गया है। वेद में क्या कहते हैं? एकम सद बहुधा विप्रा वदन्ति। परमात्मा एक है और उसी परमात्मा को अनेक नामों से कहा जाता है। कोई शिव कहता है, कोई विष्णु कहता है, कोई अग्नि कहता है, कोई आदित्य कहता है, कोई इंद्र कहता है। लेकिन परमात्मा तो है एक। वेद में ये शब्द आए थे तो इसलिए प्राचीन काल में जो भी सृष्टि में महापुरुष हुए, सबने अपना अपना नाम रख लिया। अब परमात्मा कौन है, इसके बारे में मैं गीता से आपको एक उदाहरण देता हूँ। देखिए, मैं आपको एक दृष्टांत से समझाऊँगा तो बात आसानी से समझ जाएगी। आप, आपके ही प्रांत के हैं नरेंद्र जी, नरेंद्र मोदी, पूरी दुनिया जानती है, उनका दृष्टांत अच्छा रहेगा। आपने नरेंद्र मोदी जी को देखा है किसी बच्चे से हँसते हुए, छोटे-छोटे बच्चों से हाथ मिलाते हुए। जब नरेंद्र मोदी छोटे-छोटे बच्चों से हाथ मिलाते हैं तो सत्ता का रूप नहीं रहता, वो मुस्कुराते हैं, बच्चों को देखकर खिलखिलाते हैं। मैंने एक खुद वीडियो देखा था, पाँच साल का एक छोटा बच्चा किसी की गोद में था तो उसके गालों पर थपकी लगाकर मोदी जी भी बच्चे जैसे बन गए थे। वो क्या है? वो एक प्रेम का स्वरूप है जो प्रधानमंत्री को भी भुला देता है कि वो इस देश का प्रधानमंत्री है। सत्ता समाप्त। और एक वो रोब होता है कि मोदी से मिलने में अच्छे लोगों के प्राण भी कांपते होंगे। यदि मोदी जी अपने ऊपर उतर आए और कोई बात मना कर दे तो अच्छे अच्छे मंत्रियों को भी बात करने में घबराहट होती है। क्यों? वो सत्ता का स्वरूप है। एक और स्वरूप है, मान लीजिए कि मोदी जी को नींद आ जाए और सपने में किसी वन में चले जाएँ, अचानक कोई भालू उन पर हमला कर दे तो क्या होगा? सोते सोते उठ जाएँगे कि मैं तो ध्यान कर रहा था, कहाँ से भालू आ गया। व्यक्ति एक है, तीन स्तरों पर उसकी लीला चल रही है। जो प्रेम में है उसमें केवल आनंद है, प्रेम है। जो सत्ता में है वो शक्ति के द्वारा अनंत ब्रह्मांडों का सृजन करता है। और जो स्वप्न में, जैसे स्वप्न में किसी वन में तप कर रहे हैं, साधना कर रहे हैं, भालू ने हमला कर दिया तो क्या होता है? भालू होता नहीं है, मन के संकल्पों से निद्रा में बना होता है। जब नींद टूटती है तो भालू भी अदृश्य हो जाता है। तो उसी तरह से परमात्मा एक है। जब शास्त्रों में वर्णित किया गया है तो अनेक गुणों की व्याख्या की गई है कि परमात्मा प्रेम का स्वरूप है, परमात्मा अनंत ब्रह्मांडों का सृजन करता है, परमात्मा ने इस सारी दुनिया को बनाया। तीनों बातें कही जाती है, लेकिन तीनों की लीला अलग-अलग है। ये बात केवल तारतम्य ज्ञान से जाना जाता है, अन्यथा चारों वेदों का विद्वान भी तीनों को एक ही मानता है। मैंने कहा नरेंद्र मोदी तीन नहीं है है नरेंद्र मोदी एक ही। तीनों की लीला अलग अलग है, तीनों की लीला का स्वभाव अलग अलग होगा। जो प्रेम का स्वभाव होगा, वो सत्ता का स्वभाव नहीं होगा, और जो सत्ता का स्वभाव होगा, वह स्वप्न में कुछ और लीला करता है, स्वप्न में वह डरता है। जैसे मैंने कहा, जिस प्रधानमंत्री से सभी डरते हैं, वो प्रधानमंत्री एक छोटे से भालू से डर जाता है, क्योंकि वो ध्यान में होता है। गीता में पंद्रहवें अध्याय के सोलहवें सत्रहवें श्लोक में तीन पुरुषों की विवेचना की गई है। दो इमौ पुरुषो लोके क्षर अक्षर एव च, क्षर सर्वाणि भूतानि कुटस्थो अक्षर उच्यते। क्षर किसको कहते हैं? जो नष्ट होता है। प्रधानमंत्री जब सपना देख रहे थे तो सपने में उनका सोए तो थे दिल्ली में, और स्वप्न में ही कहाँ चले गए? वन में साधना कर रहे हैं, भालू आक्रमण आक्रमण कर देता है। जब भय से वो कांपने लगते हैं तो उनकी निद्रा टूट जाती है। निद्रा टूटने के बाद वो क्या देखते हैं? मैं तो व्यर्थ में डर गया था, मैं तो अपने कमरे में हूँ। जो भालू आया था वो तो सपना था, सपने ही में ही गया था। सपने का दृश्य झूठा है, लेकिन जब तक सपना चल रहा है भयभीत कर रहा है। उसी तरह से ये सारा क्षर जगत किसका है? सपना किसने देखा? सत्ता के स्वरूप मोदी जी ने देखा। जैसे एक व्यक्ति कपड़े का व्यापारी है, कपड़ा काट काट कर पूरे दिन भर बेचता रहता है, रात को सो जाता है, सोचते सोचते यही सोचता है कल मैं इस धन को काटूंगा, इतने भाव में बेचूंगा, तो सचमुच अपने को बेच रहा होता है। उन्हीं भावों में सोते सोते सपना देखने लगता है कि मैं बेच रहा हूं और कहीं अपना ही कपड़ा फाड़ डालता है। नींद में ही कपड़ा फाड़ डाल दिया, क्योंकि जैसे उसके संस्कार हैं उन संस्कारों के अनुसार वो कार्य करेगा। वेदांत में ब्रह्म की व्याख्या क्या की गई है? पहला सूत्र है, दूसरा सूत्र है जन्म आदि यस्य अतः, जिससे सृष्टि की उत्पत्ति हो, पालन हो, संहार हो, उसको क्या कहते हैं? ब्रह्म। अपने वाणी में पढ़ा है, कोट ब्रह्मांड नजरों में आवे, छिन में देख के पल में उड़ावे। करोड़ों ब्रह्मांड एक पल में जिसके पैदा होते हैं और लय हो जाते हैं। देखिए, अभी आपने वाणी की चौपाई सुनी कि पार ब्रह्म तो पूरन एक है, ये तो अनेक परमेश्वर कहाँ में। दूसरी तरफ कहा जा रहा है कोट ब्रह्मांड नजरों में आवे, छिन में देख के पल में उड़ावे। वाणी की चौपाई कहती है यामे महाविष्णु मन मनते त्रिगुण थाते छिरचर सब उत्पन्न। इत अक्षर को विलस्य मन पाँच तो तत्व चौदह भवन। अक्षर का मन विलास करता है। जैसे आप सो जाते हैं तो आपका मन ही तो आपका रूप धारण करके स्वप्न देखता है। आपका मन हुबहूब आपका रूप धारण करता है और आपकी सारी दिनचर्या को जैसे आप जागृति अवस्था में कर रहे होते हैं, वैसे ही सपने में करता है। जो सपने में देखा जाता है वो झूठा होता है, लेकिन जब तक सपना चल रहा है तब तक वो सच होता है। वैसे क्षर सर्वाणि भूतानि, क्षर क्या है? जो नश्वर है। कुटस्थो अक्षर उच्यते, कुटस्थ क्या है? वो अक्षर कहलाता है। और अक्षर क्या है? अक्षरातीत का सतंग है। सत्ता का स्वरूप ब्रह्मांडों की रचना करेगा। चिदघन स्वरूप वो क्या करेगा? प्रेम और आनंद में डूबा रहेगा। और जो सत्य का जो स्वप्न है वो स्वप्नमयी होता है। इस माया के अंदर जैसे आपको घड़ा बनाना है, माताएँ बने रोटी बनाती हैं तो बताइए आपको आटा भी न दिया जाए, पानी भी न दिया जाए और कहा कि रोटी लाओ, आप कहाँ से लाएँगी? आप तो कहेंगे कि आटा नहीं है तो मैं कहाँ से रोटी बना कर दूँ। वैसे ही ये माया का संसार, ये सूरज, चाँद, सितारे, आकाश जो भी दिखाई दे रहे हैं, कहाँ से बने हैं? माया से बने हैं। माया क्या है? परमात्मा की शक्ति। मायाम तो प्रकृति मिद माइनम तो महेश्वरम, ब्रह्म की शक्ति है माया। और उसी अक्षर ब्रह्म के मन के संकल्प से इस माया का प्रकट प्रकटीकरण होता है, जिसमें अक्षर का मन क्रीड़ा करता है, विलास करता है। अक्षर ने जब मन में सोचा, अक्षर के मन ने कि मैं सृष्टि रचना करूँ, तो जो सृष्टि बनेगी उसका विनाश अवश्य होगा। इसलिए इसको सपने से तुलना की गई है। अक्षर ब्रह्म को नींद नहीं आती, सपना नहीं आता, सपने के दृष्टांत से बताया गया है। जब इस मोह सागर में, माया के अंदर, मोह सागर किसको कहते हैं? अज्ञान है, भ्रम है, संशय है। आप इस सारे संसार में जाइए, आपसे पूछ दूँ कि आज के दिन एक वर्ष पहले आपने क्या खाया था, आपको कुछ नहीं याद नहीं। एक महीने पहले की बात नहीं याद है, किससे मिले थे कुछ पता नहीं, कल क्या आपके साथ होने वाला है कुछ पता है? कुछ नहीं मालूम। चाहे आप कितने भी पढ़े लिखे हों, त्रिकालदर्शी आप हो नहीं पाते। कल को क्या होना है, पहले क्या हुआ, कुछ साधना करेंगे तो कुछ बातें जान जाएँगे, लेकिन सारी बातें आपको कभी भी नहीं मालूम होगी। सर्वज्ञता का अधिकार केवल एक परमात्मा को है।
अक्षर का मन मोह सागर में प्रतिबिंबित होता है। मोह कहते हैं नार को और उसमें जीव निवास करता है, उसको क्या कहेंगे? नारायण। ये वही नारायण है जिसको तुलसीदास जी ने कहा है कि उपजय जास अंश ते नाना। अक्षर का अंश नहीं होता, अक्षर का मन जो मोह सागर में आएगा स्वयं को नारायण के रूप में देखेगा। और नारायण जब संकल्प करते हैं कि मैं एक हूं, अनंत हो जाऊं, तो इस माया की ये सारी सृष्टि दिखाई देने लगती है। हमारे चौदह लोकों जैसी असंख्यों चौदह लोकों के ब्रह्मांड दिखने लगते हैं। ये सूरज, चांद, सितारे, हिमालय जैसे पर्वत, समुद्र, अनंत प्राणी दिखाई देने लगते हैं। जैसे आप राजा हैं तो सपना भी राजा के अनुसार ही दिखेंगे। अक्षरातीत क्या है? क्षर, अक्षर, अक्षरातीत, ये तीन पुरुष हैं। मैंने आपको बताया गीता में श्री कृष्ण क्या कहते हैं? क्षर सर्वाणि भूतानि कुटस्थो अक्षर उच्यते। सभी प्राणी क्षर हैं, जो कुटस्थ है वो अक्षर है। और उत्तम पुरुष कौन है? उत्तमा पुरुषत्वन्य परमात्मा इति उदाहरता। एकमात्र उत्तम पुरुष ही परमात्मा है, क्षर परमात्मा नहीं है। अक्षर अक्षरातीत का सतंग है, दोनों का स्वरूप एक है, लीला अलग अलग है। आपने वाणी में पढ़ा है, इत और न दूजा कोई स्वरूप एक है लीला दुई। जो अक्षर है वही अक्षरातीत है, लीला का अंतर है। लेकिन मैं कैसे, मैं आपको बताता हूं। मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले एक दृष्टांत दिया था कि मोदी जब पाँच साल के बच्चे से मिलते हैं तो उसके गाल पर प्रेम भरी चपत लगाकर मुस्कुराते हैं, लेकिन जब मंत्रियों के साथ बैठे रहते होंगे तो उनकी आंखों की तरफ देखिए, पता चल जाएगा कि किसी मंत्री को उनसे बोलने में भी कितनी घबराहट होती होगी। किसी सांसद को हिम्मत नहीं होती कि खुल करके हंस बोल सके, क्योंकि व्यक्ति वही है, उसने स्वभाव बदला है। अपने मंत्रियों के विधायकों के साथ दूसरे तरीके से बोल रहे हैं और एक पाँच साल के बच्चे ने एक प्रधानमंत्री को वशीभूत कर लिया है, क्योंकि वो प्रेम के स्वरूप है। वहां व्यक्ति एक है, स्वभाव दो हो गए। और जब वही स्वभाव जब स्वप्न देखता है तो कुछ अलग लीला हो गई। एक परमात्मा, व्यक्ति एक, स्वभाव तीन, लीला तीन, इसलिए उसको क्या कहेंगे? क्षर पुरुष। क्षर पुरुष की लीला को अक्षरातीत पुरुष की लीला में नहीं घटित कर सकते, वो अलग है। इसलिए जब गीता की व्याख्या होती है, वे, वेदांत की व्याख्या होती है, वेदों की व्याख्या होती है, तो बिना तारतम्य ज्ञान के कोई समझ नहीं पाता कि हम किसको क्या माने। जो अनंत प्राणियों को पैदा कर रहा है, कर्मों का फल दे रहा है, कौन कर रहा है? आदि नारायण।
अक्षर ही मोह सागर में स्वयं को नारायण के रूप में देख रहा है और अक्षरातीत ही अक्षर के रूप में अनंत ब्रह्मांडों का सृजन कर रहा है। तभी तो वाणी कहती है, इत और न दूजा कोई स्वरूप एक है लीला दोई। लेकिन हम कहें कि आदि नारायण पूर्ण ब्रह्म है, ये संभव नहीं। जैसे स्वप्न में एक भालू से डरने वाला प्रधानमंत्री, देश का प्रधानमंत्री थोड़े, वो तो सारे देश का संचालन कर रहा है। एक वन में कई भालू हो सकते हैं, लेकिन एक ही भालू से जो डर जाए वो प्रधानमंत्री कैसे होगा? इसी प्रकार अक्षरातीत की लीला अलग है, गुण अलग है, अक्षर की लीला अलग है, गुण अलग है, और अक्षर का जो स्वप्न में स्वरूप होता है वो है आदि नारायण। और अक्षर अनंत तो आदि नारायण भी अनंत। सारी दुनिया के वैज्ञानिक मिल जाएँ तो यह नहीं बता सकते कि क्षरमंडल का ब्रह्म विस्तार कितना है। आप एक छोटी सी दुनिया में रहते हैं, पृथ्वी पर ही। पृथ्वी पर भारत जैसे कितने देश हैं? भारत का स्थान तो पांचवा है। भारत से चाइना भी बड़ा है, कनाडा भी बड़ा है, अमेरिका भी बड़ा है, रसिया भी बड़ा है, ब्राज़ील भी बड़ा है। और भारत में आपका एक गुजरात छोटा सा प्रांत है। गुजरात में आप एक छोटे से गाँव में रहते हैं, शहर में रहते हैं, आपका एक परिवार है। एक ही गाँव में, नगर में आप जैसे कितने परिवार रहते हैं। सारी पृथ्वी पर घूम आइए तो आप क्या, आपको क्या लगता है? आप एक बहुत छोटे से हिस्से हैं। और जब सारी सृष्टि का जहाँ वर्णन हो, जहाँ हमारी गैलेक्सी में जानते हैं कितने करोड़ सूर्य हैं, हमारा सूर्य तो पृथ्वी से तेरह लाख गुना बड़ा है और हमारा सूर्य सबसे छोटे सूर्यों में आता है। हमारे सूर्य जैसे करोड़ों सूर्य हैं और हमारी गैलेक्सी जैसी करोड़ों गैलेक्सियां हैं, और वह भी केवल अठारह प्रतिशत मालूम है। शेष जो सृष्टि है उसके बारे में वैज्ञानिक मौन हो जाते हैं कि हमें कुछ पता नहीं। समुद्र में जैसे पानी के बुलबुले असंख्यों एक साथ उगते हैं और डूब जाते हैं, उसी तरह से हमारे चौदह लोक जैसे असंख्यों ब्रह्मांड पानी में उगते हैं, डूबते रहते हैं, निराकार से पैदा होते हैं, उसी में विलीन हो जाते हैं। निराकार का और छोर कितना है कोई नहीं जानता। स्वयं नारायण को भी पता नहीं कि निराकार का और छोर कहाँ है। ये निराकार कहाँ से प्रकट हुआ है? अक्षर के मन के संकल्प से निराकार मोह सागर, जिसको महाशून्य कहते हैं, सारी सृष्टि उसी महाशून्य में समाप्त हो जाती है। आजकल पढ़े लिखों के समाज में जानते हैं, <clears throat> आजकल पढ़ा लिखा किसको कहते हैं? जो अंग्रेजी बोल सकता है, जो साइंस पढ़ सकता है, केवल वही पढ़ा लिखा माना जाता है। आप धोती पहनकर दुनिया की सारी डिग्रियां लिए हुए होंगे, फिर भी आपको मूर्ख दुनिया समझती है। तो मैं उनकी भाषा में बता रहा हूं, सृष्टि कैसे पैदा हुई, इसके लिए एक सिद्धांत बनाया जाता है, बिग बैंग थ्योरी, कि शून्य सुई के नोक के बहुत सूक्ष्म अंश से विस्फोट होता है और उसी से सब कुछ बन जाता है। बस इतना वैज्ञानिक जानते हैं, सुई के नोक का सूक्ष्मतम भाग, उससे भी शून्य से नीचे कई भाग। तो आप सोच सकते हैं, अरबवा खरबवा भाग भी समझ लीजिए, वो भी छोटा है। हाकिंस का अलग कहना है, कैसे ब्रह्मांड बन रहे हैं, सब अपने अपने विचार दौड़ा रहे हैं, लेकिन निराकार कैसे पैदा हुआ, निराकार के परे क्या कोई नहीं जानता। इसके परे क्या है? अक्षर, कुटस्थो अक्षर उच्चते। गीता कहती है, उत्तम पुरुष तु अन्य परमात्मा इति उदाहरता। उत्तम पुरुष कोई दूसरा है जो परमात्मा कहा जाता है। गीता आपकी क्या कहती है? स तु भक्ति योगेन अव्यभिचारिणी। अव्यभिचारिणी भक्ति अव्यभिचारिणी भक्ति किसको कहते हैं? जैसे जितनी बहनें बैठी हैं, आपको मालूम है कि हर बहन की, हर कन्या का विवाह एक एक ही पति के साथ हो सकता है। जो इस नियम का उल्लंघन करती है, उसको समाज में अच्छी दृष्टि नहीं देखा जा सकता। और जो एक पति को अपना पति मानती है, उसको क्या कहते हैं? पतिव्रता। पतिव्रता का अर्थ क्या होता है? जिसमें एक ही प्रीतम हो। गीता में योगेश्वर श्री कृष्ण कहते हैं, पुरुष तु परापार्थ भक्त्या लभ्य तु अनन्य है। अनन्य परा प्रेम लक्षण भक्ति से वो प्राप्त होता है। गीता में योगेश्वर अन्य जगह पर क्या कहते हैं? अनन्यश्चंतो माम ये जना में परिउपासते तेषाम योगक्षेम नित्यम वहाम्यहम। जो अनन्य भाव से, अर्थात मेरे अतिरिक्त कोई दूसरा ना हो, एक सच्चिदानंद परमात्मा को छोड़कर अन्य किसी की उपासना नहीं करे, उसी को कहते हैं अनन्य भाव, जिसमें एक जैसे पतिव्रता का एक ही पति होता है। कैसे? मैं आपको एक दृष्टांत देता हूं। रावण सीता से कहता है कि सीता, यदि तुमने एक माह के अंदर मुझे अपना पति स्वीकार नहीं किया तो तुम्हारे मांस को रसोई घर में कटवा कटवा कर मैं राक्षसों को खिला दूंगा। सीता कहती है कि रावण, परिणाम कुछ भी हो जाए, सीता का कोई भाई हो सकता है, पुत्र हो सकता है, पिता हो सकता है, पति नहीं हो सकता। मुझे मरना स्वीकार है, लेकिन मैं राम के अतिरिक्त किसी को अपना प्रीतम नहीं बना सकती। सीता के एक ही राम है, राधा के एक ही कृष्ण है, पार्वती के एक ही शिव है, क्योंकि इनकी निष्ठा किस पर है? अपने पति पर। उसी तरह से यदि हम गीता को मानते हैं, वेद को मानते हैं, उपनिषद को मानते हैं तो हमारी निष्ठा किस पर होनी चाहिए? पुरुष स परा पार्थ भक्त्या लभ्य तु अनन्या, उत्तम पुरुष अक्षरति। अर्जुन से श्री कृष्ण ने क्या कहा है कि अर्जुन, तमेव शरणं गच्छ सर्वभूतेन भावन। तू उस परमात्मा की शरण में जा, जो परमात्मा एक है। और उसके समान कोई भी दूसरा नहीं है। और उसको कैसे पाना है? तो अनन्य परा प्रेम लक्षणा भक्ति से, कि उसके जैसा प्रेम किसी से भी ना हो। अब देखते हैं, घर में एक सती साध्वी पत्नी रहती है, देवर को भी स्नेह देगी, जेठ का भी सम्मान करेगी, ससुर का भी करेगी, पड़ोसियों से भी अच्छे संबंध बनाए रखेगी, लेकिन हृदय का प्रेम पति के लिए होता है। अपने पति के लिए जो भावना है, वह भावना न देवर को दे सकती है, न जेठ को दे सकती है, न किसी को भी नहीं दे सकती। आत्मीयता सबसे होती है। उसी तरह से इस संसार में सम्मान सबका कीजिए, लेकिन भक्ति किसकी कीजिए? उसी सच्चिदानंद परमात्मा की। आप देखिए, भगवान शिव का आपने चित्र देखा है? आँखें बंद करके क्या कर रहे हैं? ध्यान ही तो कर रहे हैं। उनको ध्यान करने की आवश्यकता क्या है? परमात्मा परमात्मा का ध्यान क्यों करेगा? वे ध्यान इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वे योगीराज हैं। भगवान राम प्रतिदिन संध्या करते हैं, प्रतिदिन हवन करते हैं। जब राम पुष्पक विमान में जा रहे होते हैं तो सीता को कहते हैं कि देखो सीता, अत्र पूर्व महादेव प्रसादम करोम विभु सेतुबंध इत व्याख्यातम। मैं और लक्ष्मण यहाँ रहकर जो देवों का भी स्वामी सर्वोपरि परमात्मा है, उसका यहाँ ध्यान करते थे। भगवान राम प्रतिदिन ध्यान करते हैं। शंकर जी समाधि में हज़ारों हज़ारों वर्ष तक लगातार बैठे रहते हैं। महेश्वर तंत्र का एक प्रसंग आता है, उसमें भगवान शिव कहते हैं उमा से कि उमा, अस्मिन अज्ञान पाथोदो वयम ब्रह्मा आदयोपि बुद्बुद आकारताम प्राप्ता तद इच्छा वै जिमृता। इस मोह सागर में मैं और ब्रह्मा आदि देवता पानी के बुलबुले के समान अस्तित्व बनाए रखते हैं और उसी परमात्मा की कृपा रूपी वायु से हमारा अस्तित्व है। भगवान शिव ने उमा को क्या सुनाया था? अमर कथा। अमर कथा किसको कहते हैं? अमरत्व को देने वाली कथा। कथा का अर्थ होता है ज्ञान चर्चा। वह ज्ञान जो मनुष्य को अमर बना दे। अमर बनाने का तात्पर्य क्या है? वेद ने कहा, तमेव विदित्वा मृत्यु में न अन्य पंथा विदित अनाया। उस परमात्मा को जानने के बाद ही मृत्यु के बंधन से छूटा जा, जा सकता है, अन्य कोई भी रास्ता नहीं।
मृत्यु का बंधन क्या है? जन्म मरण का चक्र। जो इसका शरीर पैदा हुआ है, वो मृत्यु को अवश्य प्राप्त होगा। लेकिन यदि आपने परमात्मा को जान लिया कि उत्तम पुरुष अक्षरातीत कौन है, कहाँ है, कैसा है तो जन्म मरण का चक्र छूट जाएगा। शंकर जी आगे कहते हैं कि हे उमा, सच्चिदानंद परमात्मा कौन है यह जानने के लिए मैंने पाँच हज़ार दिव्य वर्षों की समाधि लगाई और उस समाधि में मैंने जो ईश्वर से ज्ञान सुना, ईश्वर ने सदाशिव से सुना, सदाशिव ने अक्षर से सुना, वह ज्ञान मैं तुमको सुना रहा हूँ और उसी ज्ञान के आधार पर मैं ध्यान करता हूँ उस परमात्मा का। शंकर जी किसका ध्यान करता है? अक्षर के हृदय में लीला करने वाले सबलिक केवल का ध्यान करते हैं। उनको भी अभी पता नहीं। वेद में लिखा है कि त्रिपाद उदयित पुरुषा इस योग माया के ब्रह्मांड से परे, बेहद से परे परमात्मा है। इसलिए बड़े बड़े ऋषि, मुनि, योगी खोज में लगे रहे, वेदों को पढ़ते रहे, उपनिषदों को पढ़ते रहे। ये तारतम ज्ञान का अवतरण हुआ जिससे सारे रहस्य विदित होते हैं। कौन है परमात्मा, कहाँ है परमात्मा, कैसा है परमात्मा। अभी आपको मैंने गीता का प्रारंभ में एक श्लोक बताया था, त्वमेव माता। समाज में एक भाव बनता है, क्यों ना हम परमात्मा को माँ के रूप में देखें। लेकिन माँ के रूप में देखने वालों से बहुत बड़ी भूल होती है। आप कामाख्या देवी चले जाइए, वहाँ देवी माता का मंदिर है। जानते हैं कितने पशुओं की बलि दी जाती है? नेपाल में गढ़ी माता का मंदिर है, वहाँ एक लाख सवा लाख तक भैंसे काटे जाते हैं। खून की नालियाँ, नदी खून की नाली बहती रहती है, कितने दिनों तक बदबू आती रहती है। माता क्या होती है? माँ की ममता माँ ही जानती है। पूरी रात गीले कपड़े में सोती रहेगी, अपने बच्चे को कभी गीले कपड़े में नहीं सोने देगी। स्वयं भूखों रह जाएगी, लेकिन बच्चे को भूखों नहीं रहने देगी। इसलिए शंकराचार्य ने कहा है, कुपुत्रो जायत कुचित अपि माता को माता न भवत। पुत्र को पुत्र हो सकता है, लेकिन माता को माता नहीं हो सकती। माता अपने प्राण देकर भी अपने बच्चे की रक्षा करती है, अपना दूध पिलाती है, उसकी गंदगी उठाती है, मलमूत्र उठाती है। भले ही बुढ़ापे में पुत्र उसको दुत्कार दे, माँ कभी बच्चे को दुत्कार नहीं सकती है। भारत की माता, मैं विदेश की बात नहीं कर रहा हूं। आप सोचिए, लेकिन जिस देश में परमात्मा को माँ के रूप में पूजा जाता है, उसी देश में आखिर पशुओं की बलि क्यों? क्योंकि माता तो सारी सृष्टि की माता है। देवी भागवत में एक श्लोक आता है, या देवी जीव रूपेण सर्वभूतेष तिष्ठता नमः तस्यै नमः तस्यै नमः तस्यै नमो नमः। माता ही देवी माता सभी प्राणियों के जीव रूप में है। तो क्यों कहा जाता है कि इस बकरे को काटो, इस भैंसे को काटो तो देवी माँ खुश होगी? देवी माँ तो नहीं कहती। हाँ, एक स्कंद पुराण में कथा आती है, मार्कंडेय पुराण में, और उसी से एक दुर्गा सप्तशती बनता है, जिसका पाठ नवरात्र में सब जगह किया जाता है। मैं उसको घटनाक्रम को अलंकारिक रूप में जो वर्णित किया गया है, मैं आपको समझाने का प्रयास करूँगा। और सबसे मेरा निवेदन है कि आप शांतिपूर्वक सुने, ग्रंथों में क्या कहा गया है और उसका आशय क्या होता है। एक महिषासुर राक्षस होता है। महिषासुर राक्षस जिसकी भैंसे जैसी आकृति होती है, उसके पास इतनी शक्ति है कि किसी भी देवी देवता से मारा नहीं जाता है। उसके अत्याचार से सारे देवता त्रस्त हो जाते हैं। ये मार्कंडेय पुराण में कथा है। सारे देवताओं की एक सभा होती है, ब्रह्मा, विष्णु, शिव सभी इकट्ठे होते हैं और सोचा जा रहा होता है, और उसमें लक्ष्मी, सरस्वती, पार्वती सभी अपनी सपत पत्नियों सहित सभी देवता विराजमान होते हैं। क्योंकि सृष्टि के प्रारंभ से दो वर्ग चल रहे हैं, सुर का और असुर, देवता और राक्षस, हमेशा से चलते आए हैं, चलते रहेंगे। जैसे अंधकार और प्रकाश का संघर्ष होता है, सत्य और असत्य का संघर्ष होता है, वैसे देवता और असुर का भी संघर्ष होता है। यह महिषासुर राक्षस तपस्या से वर प्राप्त कर चुका था और उसको कोई भी मार नहीं सकता था। विष्णु भगवान का सुदर्शन चक्र नहीं मार पा रहा है, शंकर जी का त्रिशूल नहीं मार पा रहा है, कोई भी कुछ कर नहीं पा रहा है। सभी देवता सोचते हैं कि इसका उन्मूलन कैसे किया जाए। देवताओं के शरीर से एक तेज निकलता है और उसने एक शक्ति का रूप धारण कर लिया, देवी का रूप, स्त्री रूप में वो सारा तेज एकत्रित हो जाता है। पुनः पार्वती जी उसको अपना सिंह देती हैं, शंकर जी त्रिशूल देते हैं, विष्णु भगवान अपना धनुष देते हैं, यमराज अपनी गदा देते हैं, सभी देवता अपने अस्त्र शस्त्र देते हैं और वो अष्टभुजा धारणी, कहीं दस भुजा धारणी लिखा है, दुर्गा जाकर महिषासुर को मार देती है। ये अलंकारिक कथन है। आगे घटना और चलती है, मैं आपको आगे इसकी व्याख्या करता हूं। जब युद्ध चल रहा होता है तो राक्षसों की सेना भागती जाती है। दस भुजा धारणी सिंह वाहिनी दुर्गा महिषासुर राक्षस को मार देती है। जब अभी युद्ध चल रहा होता है तो उसी बीच में एक रक्तबीज नाम का राक्षस होता है। उसको वरदान प्राप्त है कि तुम्हारे शरीर से एक भी बूंद यदि धरती पर गिर जाएगी तो तुम्हारे जैसे अनेकों रक्तबीज पैदा हो जाएंगे।
दुर्गा जी उसको जितनी बार गर्दन काटती हैं, फिर नए नए रक्त बीज पैदा हो जाते हैं। दुर्गा जी परेशान हो जाती हैं कि महिषासुर को तो मार दिया मैंने, इस रक्त बीज का मैं क्या करूं? उनके शरीर से पुनः काली माता प्रकट होती हैं। वो रक्तबीज को मारकर, क्योंकि जीभ निकाले होती है, रक्तबीज को मारकर उसका रक्तपान कर जाती है। देखिए, ग्रंथों में लिखा है उसका सूक्ष्म अर्थ होता है। कहानी के माध्यम से आम जनता को सत्य समझाना होता है, लेकिन जब नहीं समझ में आता तो अर्थ का अनर्थ हो जाता है। जब सारे रक्त का पान कर दी, जमीन पर उसका रक्त गिरा नहीं तो रक्त बीज मर जाता है और राक्षसों की सेना भाग जाती है। ये क्या है? ये सच घटना नहीं है, ये अलंकारिक कथा है। अलंकार किसको कहते हैं? किसी माध्यम से उपमा देकर के समझाना। अब मैं आपको बताता हूं, गीता में दो तरह की शक्तियों का वर्णन है, दैवी शक्ति और आसुरी शक्ति। दैवी संपदा और आसुरी संपदा। दैवी संपदा किसको कहते हैं? आप में ज्ञान है, भक्ति है, विवेक है, वैराग्य है, शील है, संतोष है, सेवा है, शालीनता है, इसको क्या कहेंगे? दैवी संपदा। आप कामी, क्रोधी, लोभी, मोही, अहंकारी, विषयी हैं तो क्या कहेंगे? आसुरी संपदा। तो दैवी संपदा और आसुरी संपदा में हमेशा संघर्ष चलता रहता है। जैसे आप कहीं किसी की दुकान में गए हैं, कोई है नहीं, लाखों करोड़ों के आभूषण रखे हुए हैं, आप सोचते हैं कि यहाँ तो कैमरे भी नहीं लगे हैं कि कोई देख नहीं रहे, मैं चुपके से एक ले लूं तो क्या नुकसान है। ये कौन बोल रहा है? आसुरी शक्ति। अंदर से मन कहता है कि नहीं ये पाप है, कोई ना कोई देख लेगा, मैं पकड़ा जाऊंगा तो मैं समाज में मुंह क्या दिखाऊंगा। दोनों में लड़ाई छिड़ रही है। उसी तरह से हर प्राणी के अंदर दैवी और आसुरी संपदा में संघर्ष चला रहता है। देखिए, भैंसे का रंग क्या होता है? काला। महिष कहते हैं भैंसे को। पौराणिक कथानकों में यमराज की सवारी क्या बताई गई है? भैंसा। यमराज किस पर रहते हैं? भैंसे पर। मृत्यु के देवता हैं यमराज। भैंसा तमोगुण का प्रतीक है। जैसे किसी के मन में पाप आ जाए तो क्या कहते हैं? तेरा चेहरा काला है। आप देखते हैं ना ट्रकों पर पीछे लिखा लिखा रहता है, बुरी नजर वाले तेरा मुंह काला। काला का मतलब जो तमोगुण का प्रतीक है, जिसकी पाप दृष्टि हो। मनुष्य जब पाप के मार्ग पर चलता है तो कहते हैं कि इसका पाप का घड़ा भर गया है, अब ज्यादा समय तक नहीं रह पाएगा। इसीलिए महिषासुर, महिष यानी तमोगुण रूपी वह राक्षस जो भैंसे पर अज्ञान रूपी राक्षस के रूप में रहता है, उसको मारेगा कौन?
जो सिंह पर बैठ सकता है, सिंह वाहिनी दुर्गा ही मार सकती है, जिसकी दस भुजाएँ हैं। दस भुजाएँ अर्थात आपकी दस इंद्रियाँ हैं। दस इंद्रियों का जो राजा है वो मन है। जो दस इंद्रियों के राजा मन को जीत सकता है, वह मन रूपी शेर पर सवारी करेगा, वही अज्ञान रूपी राक्षस को मारेगा। हर व्यक्ति के अंदर दुर्गा है, हर व्यक्ति के अंदर काली है। यदि आप मांस खाते हैं तो मांस खाने की तृष्णा आपको मांस खाने वाली योनि में ले जाएगी। एक बार पुराने एक सुंदर साथ ने एक घटनाक्रम सुनाया था कि एक बार महाराज जी कहीं जा रहे थे, शेरपुर वाले परमहंस महाराज श्री रामरतन दास जी, साथ में बाघ बाघिन का जोड़ा आ गया और उनके आगे झुक करके बैठ गया। वो सुंदर साथ कहने लगे कि महाराज जी अब तो जीवन संकट में है। तो महाराज जी हंसने लगे, कहने लगे कि अरे भाई तुम चिंता न करो, अभी चले जाएँगे। थोड़ी देर के बाद दोनों बाघ बाघिन का जोड़ा चला गया। महाराज जी ने कहा कि देखो, इन्होंने तारतम तो ले लिया था, लेकिन कभी राज्य की वाणी नहीं सुनी, कभी भजन भक्ति नहीं खाई, और ये दोनों छिप छिप करके मांस खाया करते थे। उसी पाप से इनको बाघ बाघिन की योनि में जन्म मिला है। अब मेरा दर्शन पा गए हैं, अगले जन्म में इनको मनुष्य की योनि मिलेगी और उनका उद्धार हो जाएगा। मांस खाने की तृष्णा मनुष्य को उसी योनि में ली जाती है कि ताकि जी भरकर वो अपनी तृप्ति कर ले, ये दंड मिलता है। यही रक्तबीज राक्षस है। रक्तबीज राक्षस का गर्दन की गर्दन काटी जाती है, लेकिन एक बूंद भी गिर गई तो पुनः जन्म हो जाता है। आजकल देखिए आश्रमों में, मंदिरों में झगड़े चलते रहते हैं। किसके लिए झगड़े होते हैं? मंदिर और आश्रम पर वर्चस्व के लिए। लेकिन भरत मुनि के पास तो इतना विशाल साम्राज्य था, सारी पृथ्वी के एक छत्र सम्राट थे। सोने के महलों को लात मारकर उन्होंने वन में निवास करना प्रारंभ किया था। लेकिन एक हिरन के बच्चे पर जो आसक्ति हुई, उसी आसक्ति ने उनको विवश किया कि वे पुनः मनुष्य योनि छोड़कर हिरन की योनि में जाएँ। उसी तरह से आप कितने भी तपस्या करते हैं, कितने भी योग साधना करते हैं, आपके अंदर संसार के सुख की वासना रहेगी तो वासना आपको पुनर्जन्म का कारण बन जाएगी। यही रक्तबीज है। रक्त, रक्तबीज का अर्थ है चित्त कर्म का बीज। यही कर्मफल की वासना, संसार के सुख की वासना मनुष्य के पुनर्जन्म का कारण बनती है। और इसी बात को दर्शाया गया है, काली क्या है? काली के हाथ में ज्ञान रूपी तलवार है। आपने ज्ञान रूपी तलवार से चित्त की वासनाओं का समन किया, भक्ति की अग्नि में भक्ति रूपी जिह्वा से रक्तबीज का रस का पान कर लिया, अर्थात आप साधना की अग्नि में इतने डूब गए, समाधि की अग्नि में आपने चित्त की सारी वृत्तियों का निरोध कर लिया, समाधि के चरम तक फल पहुँच गए, तो क्या होगा? जो जन्म जन्मांतरों की वासना है वो समाप्त हो गई, तो आपका पुनर्जन्म नहीं होगा। अर्थात ज्ञान रूपी काली की तलवार से चित्त की वासनाओं के, अर्थात रक्तबीज राक्षस की के रक्त का जो रक्तबीज राक्षस के रक्त का पान करना क्या है? समाधि की अग्नि से, समाधि रूपी तलवार से चित्त की वासनाओं अर्थात उसका रक्त का पान कर लेना, तो उसका पुनर्जन्म नहीं होता है। समाज ने कथा को ले लिया कि हम ऐसी प्रतिमा बनाएँ जिसमें जीभ निकली हो और काली माता सबका रक्तपान करती हो, ऐसा नहीं है। ये अलंकारिक व्याख्या है। भगवान शिव का भी अलंकारिक वर्णन है, और जो उस रहस्य को नहीं जानते, जैसे ब्रह्मा जी को देखिए, हंस पर बैठाया गया है। हंस क्या है? श्वेत रंग का होता है, मोर पर भी तो बैठ सकते हैं। भगवान शिव को बैल पर क्यों बैठाया गया है? लक्ष्मी को उल्लू पर क्यों बैठाया गया है? ब्रह्मा जी को, सरस्वती को श्वेत वाहन हंस पर क्यों बैठाया गया है? विष्णु भगवान को गरुड़ पर क्यों बैठाया गया है? विष्णु के चार मुख क्यों हैं? ब्रह्मा, विष्णु भगवान के चार भुजाएँ क्यों हैं? ब्रह्मा जी के चार मुख क्यों हैं? ये सब कुछ अलंकारिक है, यथार्थ में ऐसा नहीं है। ये सभी हमारी सृष्टि के महानतम पुरुष हैं। अब चूँकि मेरा समय समाप्त होता है, कल जब आगे की व्याख्या होगी तो मैं एक एक अलंकारिक व्याख्या को मैं विस्तृत रूप से बताने का प्रयास करूँगा कि परमात्मा एक है, एकम एवं अद्वितीयम। परमात्मा एक है, उसके समान न कोई दूसरा था, न है, न कभी होगा। इसलिए जो वेद कहते हैं, जो उपनिषद कहते हैं, जो दर्शन शास्त्र कहते हैं, जो गीता कहती है, वही मानना चाहिए। सबका उपास्य कौन है? केवल एक सच्चिदानंद परमात्मा। गीता ने कहा कि पुरुष स पर पार्थ भक्त्या लभ्यत्व अनन्य, अनन्य परा प्रेम लक्षणा भक्ति से प्राप्त होता है। ये भावों के अनुसार विद्वानों ने, भक्तों ने कल्पना की, जैसे कोई परमात्मा को माँ के रूप में देखना चाहता है तो उसके लिए विद्वानों ने पुराणों में कहानियां बनाई कि इस इस अलंकारिक वर्णन से समझा जाए कि किस तरह से महिषासुर राक्षस को देवी दुर्गा माता वध करती है, फिर उसके सेना में जो रक्तबीज राक्षस होता है उसको काली माता कैसे नष्ट करती है। ज्ञान की तलवार से, दैवी संपदा से अज्ञान रूपी महिषासुर को मारा जाता है, रक्तबीज राक्षस को मारा जाता है। सबके अंदर दुर्गा है, सबके अंदर काली है। और यदि आप ज्ञान के चक्षुओं को खोलेंगे तो आपको पता चलेगा कि सर्वशक्तिमान परमात्मा को साक्षात्कार करने के लिए आपको ये मानव तन मिला है। पाँच मलिने काया परठी ते माही जीव समारो। पाँच तत्वों का पुतला है। दिन पर दिन इसकी आयु नष्ट होती जा रही है। एक बालक होता है जो घुटनों के बल पर चलता है, फिर पैरों के बल पर चलने लगता है। किशोरावस्था में सुंदरता का प्रतिमान बन जाता है, पुनः युवा अवस्था में आता है। जो कल तक बालक था, आज वो पिता बन जाता है। उम्र ढलने लगती है, बालों में सफ़ेदी झलकने लगती है। सत्तर साल के बाद वो वृद्ध कहलाने लगता है। नब्बे पंचानवे वर्ष की अवस्था में उसका शरीर इतना वृद्ध हो जाता है कि पता ही नहीं चलता कि ये वृद्ध वही है जो सोलह साल की अवस्था में खूबसूरत दिखता था। यह संसार है, तृष्णाओं का संसार, जिसमें ज्ञान चक्षु खोलने पर पता चलता है कि इसमें कोई सार तत्व नहीं है। सेमल के फूल को देखिए कितना सुंदर दिखाई देता है, लेकिन उसमें कोई सुगंध नहीं होती, उसका फल भी खाने के योग्य नहीं होता। कबीर जी ने क्या कहा है? ऐसा यह संसार है जैसा सेमल फूल, दिन दस के व्यवहार में झूठे रंग न भूल। दस दिन का एक धर्मशाला में निवास है, संसार एक धर्मशाला है, ये हमारा मूल घर नहीं है, हम आए कहीं और से हैं। गीता में योगेश्वर श्री कृष्ण कहते हैं, देहिना अस्मिन यथा देह कौमारम यौनम जरा तथा देहांतर प्राप्ति धीरा तत्र न भूया। इस आत्मा के, जीव के शरीर में बाल्यावस्था होती है, किशोरावस्था होती है, यौवन अवस्था होती है और बुढ़ापा होता है। जब शरीर छूटता है तो जिसको ज्ञान प्राप्त हो जाता है कभी दुखी नहीं होता, क्योंकि उसको मालूम है कि अथ इदम शरीरम भस्मांतम वायु अनिलम अमृतम अथ इदम शरीरम भस्मांतम। आत्मा अखंड है, शरीर नश्वर है। शरीर पैदा होता है, शरीर बूढ़ा होता है, शरीर जवान होता है, शरीर मरता है। आत्मा न मरती है, न जन्म लेती है, न आत्मा की उत्पत्ति होती है, न परमात्मा की उत्पत्ति होती है। हम आत्मचक्षुओं से उस सच्चिदानंद परमात्मा को जाने, देखें, समझें। इसलिए अपने विवेक चक्षुओं को खोले रखना पड़ेगा, अपने निष्पक्ष हृदय से सत्य का चिंतन करना पड़ेगा। ग्रंथों में बात क्या कही गई है, क्या उसका समाज अर्थ लगाता है। आप कामाख्या चले जाइए तो आपका मन व्यथित हो जाएगा, वहाँ की खून की नाली बहते हुए देखकर। आप काली काली कलकत्ते वाली के पास चले जाइए, कलकत्ता में रामकृष्ण परमहंस जिस मंदिर में पूजा करते थे, रामकृष्ण परमहंस और विवेकानंद भी वहाँ बलि प्रथा को रोक नहीं पाए थे, वहाँ बलि दी जाती थी। ये मैहर में चले जाइए, वहाँ भी बलि दी जाती है। जो जगत माता है, जिसको कहते हैं कि जगत की माता है हमारी माता, वो पशुओं का रक्त पान क्यों करेगी? वो तो दया की मूर्ति है। जब एक घर में रहने वाली माता स्वयं भूखो रखकर अपने बच्चे को खिलाती है तो जो जगत माता क्यों कहेंगे कि मेरे लिए बकरा काटो, मेरे लिए ये भैंसा काटो? ये अधर्म है, अनर्थ है। इसलिए सबको एक परमात्मा का ज्ञान देना चाहिए। उसी परमात्मा को अपने अपने भावों से कोई पिता मानता है, कोई माता मानता है, कोई भाई मानता है, कोई स्वामी मानता है। ये भाव अपने अपने हैं, लेकिन यदि आप सत्य की खोज करेंगे तो पता चलेगा कि सत्य कुछ और होता है। तारतम वाणी के प्रकाश में उस सत्य को जाना जाता है। इसलिए वाणी पुकार पुकार कर कह रही है, पार ब्रह्म तो पूरन एक है, ये तो अनेक परमेश्वर कहावे, अनेक पंथ सब जुदे जुदे और सबको ही शास्त्र मिला। प्रणाम।